उनके हाथ पे किताब होना चाहिए था, उनके हाथ पे सराप का बोतल थमा दिया है, एही चरित रहे, एही हकिकत है, एही जार्खण मुक्ति मोर्चा है, अब तई कर रहे हैं कि पांस उरुप्या लो छंडा उतारो, इसका मंत्री भी चुला हडिया भोलने लगा, हाड़ी पर था, ये 18 साल, 19 साल बीद गया, 19 साल में आज मुक्ष मुंत्री जी और जार्खण मुक्ति मोर्चा के कार करता हो तो, चोक चवरहा पर खड़ा होकर, अपने किये हुए कार्जों का पिटारा खोलना चाहिए था, ऐसा हो रहा है क्या, कोई विकास की उप्लत्धी पर चुना दिये हैं, और जार्खण के नौजवान, ढूमरी के नौजवानों को चोक चोरह पर खड़ा होकर, जिनके हाथ पे किताब होना चाहिए था, उनके हाथ पे सराप का बोतल थामा दिये हैं, एही चरित रहे, एही हकिकत है, एही जार्खण मुक्ति मोर्चा है, एही मोर्चा ह और इन्हें को दाइतु दिया गया है कि भाई दिखाकर बूत लेने के काम मैं पहली बार इसा देखा इस राच्रन देखा है राजनिती में इस आच्रन का करेंगे मैं नहीं जानता लेकिन राजनिती का और लोगतंत्र में जो विश्वास रखते हैं ऐसे आच्रनों को बाहर करेंगे ऐसा सम्भू है किसी को भाईवित करेंगे कोई अपने विचार से पार्टी का जंडा खड़ा कर रहा है तो उसको आप धंकाने का काम कर रहे हैं आप तई कर रहे हैं कि पांस और उप्यालो जंडा उतारो छूटा पिठारा फिर से खोलने के लिए और मैंने कहा था कि चुला पर मुख चुला पर मुख बोलेंगे अब मुख मंत्री चुला पर मुख चुला पर मुख बोल रहे हैं इसका मंत्री भी चुला हड़िया बोलने लगा है क्या बोला हाड़ी पर मुख बोलने लगा है हमने भी सही ठमा दिया बताओ मैं 913 दीदी फुरूस को पिल हमन जी आया और बोले यह मेरा घ्र है यह मेरा घ्र है उस्षी पुछने का अधिकारी आपоны आपको नहीं और वहांसे हारे पक्कपर आध चाहिए ना था करें आधा हजार लोग और इतनी छोटी झाल झाल झाल